क्या surrogacy से deepika padukone बनने जा रही है मां? deepika padukone की pregnancy पर उठे सवाल। deepika padukone और ranveer singh ने कुछ समय पहले ही फैंस को गुड न्यूज दी थी। उन्होंने सोशल मीडिया पर एक खूबसूरत पोस्ट शेयर करते हुए ये अनाउंसमेंट की थी कि सितंबर में वो अपने बच्चे का वेलकम करने वाले हैं। फैंस हर मौके पर deepika का बेबी बम्प देखने की कोशिश करते हैं, लेकिन ऐसा हो नहीं पा रहा है। deepika अक्सर काफी लूज कपड़ों में दिखती हैं। अब सोशल मीडिया यूजर्स ने उनकी pregnancy पर सवाल उठाने शुरू कर दिए हैं। लोगों का कहना है कि deepika अगर सितंबर में मां बनने वाली हैं तो उनका बेबी बम्प कहां है। दरअसल deepika ranveer हाल ही में वेकेशन पर गए हुए थे, जहां से वो हाल ही में लौटे हैं। deepika गाड़ी से निकली और दो कार के बीच जहां बहुत कम जगह बची थी वहां से निकली। ये वीडियो देख सोशल मीडिया यूजर्स तरह-तरह की बात कर रहे हैं। यूजर्स का कहना है कि अगर deepika प्रेग्नेंट हैं तो अपने पेट का ध्यान क्यों नहीं रख रही हैं। वहीं कुछ ने उनकी pregnancy को फेक तक बता दिया है। एक यूजर ने कहा है, मुझे यकीन है ये surrogacy करवा रही है। तो वहीं deepika padukone की एक तस्वीर भी काफी वायरल हुई थी, जहां वो सिंघम फिल्म की शूटिंग करती हुई नजर आ रही थी। जब लोगों ने इस तस्वीर को देखा और deepika padukone ने भी इस तस्वीर को अपने सोशल मीडिया पर शेयर किया तो उनकी टमी फ्लैट नजर आ रही थी, जिसके बाद लोगों ने फिर से सवाल उठाए और कहा कि अगर वो पांच महीने प्रेग्नेंट हैं तो उनकी बेली इतनी फ्लैट कैसे है। जहां एक यूजर ने कमेंट किया और लिखा, she is going for surrogacy, her belly is flat. तो वहीं एक यूजर ने कमेंट किया, five months pregnant and flat belly can only mean that they are going for surrogacy. वहीं कई लोगों का ये भी कहना है कि deepika padukone प्रियंका चोपड़ा की राह पर चल रही हैं, क्योंकि बता दें कि प्रियंका चोपड़ा ने भी surrogacy के जरिए ही मां बनना प्रेफर किया था। बता दें कि deepika और ranveer इस वक्त अपनी शादी की तस्वीरें इंस्टाग्राम से हटाने को लेकर भी चर्चा में हैं। दोनों के अकाउंट में शादी की तस्वीरें नहीं हैं, जिससे लोगों ने ये अनुमान लगाना शुरू कर दिया था कि दोनों के बीच कुछ सही नहीं चल रहा है। जब इसे लेकर खबर फैलने लगी तो deepika की तरफ से इस पर सफाई दी गई, जिसमें बताया गया कि उन्होंने साल दो हज़ार तेईस के पहले सारे पोस्ट डिलीट किए हैं, जिनमें शादी की तस्वीरें भी थी। तो अब देखते हैं कि सितंबर में जहां deepika padukone और ranveer singh पेरेंट्स बनने वाले हैं, तो Kya Deepika Padukone की pregnancy सच है या फिर deepika padukone surrogacy से मां बनने जा रही हैं।